Hey guys, this is Gunjan Sharma और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ bsc physical chemistry के चैप्टर thermochemistry के notes. जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में उस notes के एनालिसिस बताती हूँ कि आपको उस notes में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन प्रीवियस पेपर्स में आए हुए हैं और आपको कौन-कौन से क्वेश्चन ज़रूर पढ़ने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं thermochemistry के notes. देखते हैं इन notes में आपको कौन-कौन से टॉपिक मिलेंगे। सबसे पहले है इसमें हीट ऑफ रिएक्शन या फिर इसको एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन भी बोल सकते हैं। इसकी डेफिनेशन आ जाती है कभी-कभी। ये है 2019 का क्वेश्चन। हर क्वेश्चन के आगे मैंने उसका ईयर लिख दिया है यदि वो प्रीवियस पेपर में आया हुआ है तो। इस तरीके से आप एक-एक टॉपिक अच्छे से notes में पढ़ लेंगे। यहाँ पर एक एक टॉपिक बिल्कुल अच्छे से क्लियर दिया हुआ है, समझ में आ जाएगा। लैंग्वेज बहुत ही इजी है। बीच बीच में मैंने क्वेश्चंस भी दिए हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। नाउ इस चैप्टर का सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है किरचॉफ्स इक्वेशन। ये देखिए, ये 2019 और 15 दोनों में आया हुआ है, तो इसलिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें डायरेक्ट पूछा जाता है कि किरचॉफ इक्वेशन डिराइव कीजिए। तो पहली किरचॉफ इक्वेशन ये है और दूसरी किरचॉफ इक्वेशन ये है। इसमें दो किरचॉफ इक्वेशन है, तो आप इनको डेरिवेशन अच्छे से कर लीजिएगा। डेरिवेशन हाथ से ज़रूर निकाल के देखें। देन नेक्स्ट टॉपिक आता है इसमें लॉज ऑफ thermochemistry, जिसमें हम दो लॉज पढ़ेंगे, Lavoisier and Laplace law, and second है Hess law of constant heat summation. तो ये दोनों लॉ के स्टेटमेंट आपको याद होने चाहिए। ये पूरा इसमें दिया हुआ है कि किस तरीके से हेस लॉ की थ्योरी है और ये वर्क कैसे करता है। देन इसमें एप्लीकेशन है हेस लॉ की। ये पूरे ये बीच बीच में क्वेश्चंस भी हैं। देन इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बॉन्ड एंथैल्पी और बॉन्ड एनर्जी, ये भी आया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर 2017 एंड 19। 2017 में पूरा आया है बॉन्ड एंथैल्पी यानी बड़े क्वेश्चन में, और यहाँ पर 2019 में इसकी डेफिनेशन आई है ओनली। तो इस तरीके से आपको पूरा पढ़ना है। ये thermochemistry में मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिखा है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है इस notes में। देन है application of bond energy and enthalpy, इसकी एप्लीकेशंस है। अब यहाँ पर बॉन्ड एनर्जी और एंथैल्पी में एप्लीकेशंस में थ्योरी नहीं है, ये है ना कैलकुलेशन के लिए काम आता है, इसलिए सबके एग्जाम्पल देके मैंने यहाँ पर बताया है। जैसे पहला है calculation of heat of reaction, तो इसकी एक इक्वेशन का एग्जाम्पल लेके यहाँ पर मैंने इसे बताया है। देन सेकंड इसकी एप्लीकेशन है to calculate enthalpy of formation.
अब आप यहाँ पर देखेंगे कि मैंने इसमें ये लिया है इक्वेशन का एग्जाम्पल, फिर यहाँ पर ये डेल एच सी और डेल एच एच ये जो लिखे हैं, तो अब यहाँ तक तो आप लिख देंगे यहाँ तक, लेकिन इनकी वैल्यू तो मैंने तो लिख दी, लेकिन आपको याद कैसे होगी? तो इनकी वैल्यू आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप केवल यहाँ तक लिखकर भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि हमें इसकी एप्लीकेशन ही तो बतानी है कि ये कहाँ कहाँ पर काम आता है। देन इसकी थर्ड एप्लीकेशन है टू कैलकुलेट रेजोनेंस एनर्जी। इसके बाद है एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन, ये देखिए ये भी 2015 में आया हुआ है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस ज़रूर करने हैं, वो बहुत ही बहुत ही इम्पॉर्टेंट होते हैं bsc में, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं, इसलिए उन क्वेश्चंस को तो पहले करना है। और मैंने इसमें सारे क्वेश्चंस डाले हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स के, ताकि आपको कहीं और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप ये notes पढ़ लीजिए, it's sufficient for your bsc syllabus. Complete syllabus cover up करते हुए notes है। देन लास्ट है इसमें हीट ऑफ कंब्यूशन। इस तरीके से ये आपका चैप्टर ख़त्म। Thermochemistry कोई बड़ा नहीं है, छोटा सा है, कुछ ही क्वेश्चंस हैं इसके, इसलिए मैंने उन क्वेश्चंस को इन notes में आपको प्रोवाइड करा है। और इस तरीके से इसकी आपको लैंग्वेज बहुत ही इजी है और आपको आसानी से समझ में भी आ जाएंगे। तो इन notes को आप पढ़िए। Thank you friends for watching this video. Bye bye, take care.